Present indefinite tense एक बार फिर। Hello welcome once again to my channel. जी हाँ, आज आप पढ़ने वाले हैं present indefinite tense के बारे में, लेकिन उससे पहले हम ये समझेंगे कि indefinite tense होता क्या है, indefinite tenses को हम इंडेफिनिट क्यों बोलते हैं। Indefinite tense का मतलब होता है अनिश्चित काल, तो ये तो इसकी हिंदी हो गई। बट आपको मैं बता दूं कि indefinite tense यानी कि अनिश्चित काल के जो sentences होते हैं वो इस नाम से कहीं ज़्यादा विपरीत होते हैं, यानी अपोजिट होते हैं। Indefinite tenses tell us about the routine और रेगुलर एक्शन, यानी जब हम indefinite tenses की बात करते हैं, चाहे वो किसी भी समय का क्यों ना हो, क्योंकि थ्री टाइम में आपके indefinite tenses या कोई भी टेंस डिवाइड रहता है, तो वहाँ पर हम केवल रूटीन और रेगुलरिटी की बात करते हैं किसी भी एक्शन में। जैसे मान लीजिए मैं ये कहूँ कि मैं रोज़ स्कूल जाती हूँ, तो ये जो मेरा एक्शन है स्कूल जाने का, ये एक रेगुलरिटी में है, एक रूटीन में है। तो इस तरीके के सेंटेंस आपके indefinite tense में आते हैं। ठीक, अब टाइम कोई भी हो सकता है, मैं स्कूल जाती हूँ, मैं स्कूल जाती थी, या फिर मैं स्कूल जाऊँगी। तो स्कूल जाने का जो कार्य है, जो क्रिया है, वो एक रूटीन में है। तो इस तरीके के जो sentences होते हैं वो आपके indefinite tense में काउंट होते हैं। आई होप आप समझ गए होंगे। लेकिन ध्यान रहे, indefinite tense की जो हिंदी होती है अनिश्चित काल, तो इस नाम से जो sentences होते हैं वो जस्ट विपरीत होते हैं। यानी कि यहाँ पर रूटीन और रेगुलरिटी की तो बात हम करते हैं एक्शन में, लेकिन हमें ये नहीं पता होता है कि वो जो रूटीन हो रहा है वो कब कब हो रहा है। मैं स्कूल जाती हूँ कितने बजे नहीं पता है, ठीक है, या फिर कोई और अदर एक्शन हो रहा है तो वो कितने बजे हो रहा है उसका एग्जैक्ट टाइम हमें नहीं पता है। समटाइम्स ऐसे sentences में एडवर्ब लगाकर हम वहाँ पर ये डिसाइड कर देते हैं कि कोई भी कार्य या एक्शन जो रूटीन में चल रहा है वो कब कब हो रहा है। तो बेसिकली इसे हम अनिश्चित काल यानी कि indefinite tense इसलिए कह देते हैं क्योंकि इसमें क्रिया के होने की बात तो पता चलती है, बट वो क्रिया कब कब हो रही है ये हमें निश्चित रूप से मालूम नहीं होता है। इसीलिए इस टेंस के जो sentences होते हैं वो अनिश्चित काल के वाक्य माने जाते हैं, यानी कि indefinite tense के sentences माने जाते हैं। तो जी ये तो था indefinite tense का कॉन्सेप्ट। अब मैं आपको बता दूं कि indefinite tenses तीन तरह के होते हैं, आप सभी को पता होगा, present indefinite tense, past indefinite tense और लास्ट में है फ्यूचर indefinite tense. इन तीनों ही टेंसेस का कॉन्सेप्ट सेम है, बस यहाँ पर टाइम बदल गया है। आज के इस वीडियो में हम केवल present indefinite tense के बारे में पूरी जानकारी लेंगे और पूरा समझेंगे कि किस तरह से इसकी पहचान हम करें, इसमें कौन सी verb और हेल्पिंग verb लगती है, verb की कौन सी फॉर्म्स लगाई जाती हैं। चलिए पहले हम देख लेते हैं कुछ sentences, उसके बाद वन बाय वन मैं आपको उसके सारे रूल्स बताऊंगी एक बार फिर।
तो जी ये रहे present indefinite tense के कुछ sentences, ध्यान से समझिएगा। शी गोज टू स्कूल, वह स्कूल जाती है। अब इस वाक्य में आपको दिख रहा होगा कि एक रूटीन फॉलो हो रहा है, वह स्कूल जाती है, लेकिन कब कब जाती है, कितने बजे जाती है, ये हमें नहीं पता है। तो इस सेंटेंस को हम अनिश्चित काल का सेंटेंस यानी कि indefinite tense का सेंटेंस कह देते हैं। कॉन्सेप्ट समझिए, बारीकी को समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। तो ये हो गया। अब हम बाद में पढ़ेंगे कि इसमें verb कौन सी लगी हुई है, हेल्पिंग verb क्या है और verb की कौन सी फॉर्म है, एस और ies और ies क्यों लगते हैं, ये सारी चीज़ें मैं आपको फिर से यहाँ पर बताऊंगी। पहले हम sentences देख लेते हैं। तो जी अगला सेंटेंस है Reena loves ice cream, Reena ice cream पसंद करती है। ठीक है, ये भी आपका indefinite tense का सेंटेंस हो गया। He never tells a lie, वह कभी झूठ नहीं बोलता है। Next sentence, I catch the bus at nine o'clock, मैं नौ बजे बस पकड़ती हूँ। अब देखिए यहाँ पर मैंने टाइम को डिसाइड कर दिया, लेकिन फिर भी यह अनिश्चित काल का सेंटेंस है। Next sentence, we go to temple every Sunday, हम हर संडे को टेम्पल यानी मंदिर जाते हैं। Do you want to go for a picnic, क्या तुम पिकनिक के लिए जाना चाहते हो। Next, she does not eat mango, वह आम नहीं खाती है। ये भी एक रूटीन है। They study together in the evening, वे शाम को एक साथ अध्ययन करते हैं। He drives the car often, वह अक्सर कार चलाता है। Last sentence, you sing a song, तुम गाना गाते हो। तो देखा आपने दोस्तों इन sentences को। इन सभी sentences में सब्जेक्ट के साथ verb लगी हुई है या फिर कहीं-कहीं पर हेल्पिंग verb का भी यूज़ किया गया है। ऐसा हमने क्यों किया कि कहीं पर डू लगा हुआ है तो कहीं पर डज लगा हुआ है, तो कहीं पर डू और डज नहीं भी लगा है, लेकिन फिर भी सेंटेंस बना हुआ है। हम सभी को पता है कि किसी भी सेंटेंस को बनाते वक्त वहाँ पर सब्जेक्ट होता है, हेल्पिंग verb होती है और main verb होती है। ये सारा कुछ इन sentences में आप देख पा रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा आपको यहाँ पर रूल्स समझने होंगे कि जो आप फर्स्ट सेंटेंस देख रहे हैं शी गोज टू स्कूल, तो यहाँ पर केवल गो क्रिया का ही यूज़ किया गया है, कोई हेल्पिंग verb नहीं है। तो मैं ये उन बिगनर्स के लिए बता रही हूँ जिन्होंने इंग्लिश को स्टडी करना अभी शुरू ही किया है और वे टेंसेस की स्टडी कर रहे हैं। तो आज सारा कुछ मैं आपको बताऊंगी present indefinite tense से रिलेटेड। चलिए शुरुआत कर लेते हैं present indefinite tense के नियमों के साथ।
Present indefinite tense में जो सबसे बड़ी बात है वो है उसकी आइडेंटिफिकेशन। हम कई बारी ये जानने की कोशिश करते हैं कि present indefinite tense के sentences की आइडेंटिफिकेशन कैसे होती है, उसकी पहचान कैसे होती है। तो पहले तो मैं ये बताऊंगी आपको, उसके बाद which helping verb is used, कौन सी हेल्पिंग verb यूज होती है ये भी मैं आपको बताऊंगी। नेक्स्ट है which form of verb is used as main verb, यानी कि present indefinite tense के sentences में verb की कौन सी फॉर्म यूज होती है main verb की तरह। ये सारी चीज़ें हम जानेंगे वन बाय वन। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं पहचान की, यानी कि आइडेंटिफिकेशन की। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि present indefinite tense के sentences की पहचान अधिकतर स्कूल्स में हिंदी के शब्दों के साथ सिखाई जाती है। जैसे हम कह देते हैं कि present indefinite tense के हिंदी वाक्यों के अंत में जब ता है, ती है, ते है, ता हूँ, ती हूँ ये आते हैं तो वह जो सेंटेंस है वो present indefinite tense का सेंटेंस कहलाता है। यहाँ तक ठीक है। पहचान के बारे में अगर हम बात करें तो हिंदी के शब्दों से आप पहचान कर सकते हैं, बट ये जो फॉर्मूला है ये तब काम आता है जब आप ट्रांसलेशन कर रहे होते हैं हिंदी टू इंग्लिश। ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इस तरह से भी पढ़ सकते हैं, लेकिन इंग्लिश का मतलब होता है इंग्लिश, क्योंकि अगर आप इंग्लिश को समझ रहे हैं तो हिंदी से इंग्लिश नहीं समझ सकते आप। ठीक, तो यहाँ पर हमें इंग्लिश टू इंग्लिश पढ़ना होगा। तो ऐसे sentences यानी कि present indefinite tense के sentences की पहचान अगर आपको करनी है तो आप उसको उनकी verb से और उनकी हेल्पिंग verb से उन्हें पहचानिए। उन sentences का जो स्ट्रक्चर होता है उससे आपको पहचानना चाहिए किसी भी टेंस के सेंटेंस को। ठीक, तो जी हिंदी में present indefinite tense को पहचानने के लिए आप इस तरह से स्टडी कर सकते हैं कि present indefinite tense के sentences के एंड में, जो कि हिंदी के वाक्य होते हैं, ता है, ती है, ते है, ता हूँ, ती हूँ, ये शब्द आते हैं। वहाँ पर पहचान हो जाती है कि particular sentence present indefinite tense का है। ठीक, ये आपका काम आ जाएगा हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेशन में। अब हम बात करते हैं which helping verb is used in present indefinite tense. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि present indefinite tense में verb की बेस फॉर्म लगाई जाती है, आप जिसे फर्स्ट फॉर्म भी कह सकते हैं। इसके अलावा verb के साथ s और ies और समटाइम्स ies भी ऐड कर दिया जाता है। लेकिन हाँ, ये सारी चीज़ें उस वक्त होती हैं जब सेंटेंस आपका अफर्मेटिव होता है, जिसे हम सिंपल सेंटेंस भी कहते हैं। जैसा कि मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ कि अगर हम indefinite tense की बात करें तो वो प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर में आता है। ठीक, present indefinite tense, past indefinite tense और फ्यूचर indefinite tense. टेंस चाहे कोई भी हो, लेकिन sentences आपके चार तरह के होते हैं। पहला है अफर्मेटिव सेंटेंस, जिसे हम सिंपल सेंटेंस भी कहते हैं। उसके बाद है नेगेटिव, उसके बाद interrogative and then interrogative negative.
और यहाँ पर हम बात कर रहे हैं present indefinite tense की हेल्पिंग verb की। तो मैं आपको बता दूँ कि जब सेंटेंस अफर्मेटिव होता है तब present indefinite tense में कोई हेल्पिंग verb यूज नहीं होती है, बल्कि main verb को ही यूज किया जाता है as a helping verb. Clear? Verb की बेस फॉर्म, जिसे आप फर्स्ट फॉर्म भी कह सकते हैं, वो सेंटेंस में लगा दी जाती है। उसके बाद उसी verb में हमें ऐड ऑन करना पड़ता है। किस चीज़ को ऐड करना पड़ता है? एस और ies और समटाइम्स ies को। अब सवाल ये उठता है कि एस और ies या फिर ies लगाया कब जाए, कौन सी कंडीशन है जहाँ पर हम एस और ies या फिर ies लगाएंगे। ठीक, तो ये मैं आपको बताती हूँ। हम बात कर रहे हैं present indefinite tense के अफर्मेटिव सेंटेंस की। तो जब सेंटेंस अफर्मेटिव होता है और टेंस present indefinite होता है, तब हमें ये देखना होता है कि सब्जेक्ट कौन सा आया हुआ है सेंटेंस में, या फिर हम किस सब्जेक्ट का यूज़ करने वाले हैं सेंटेंस को बनाते वक्त। तो जब सब्जेक्ट आपका नाउन वर्ड होता है और वह सिंगुलर नंबर का होता है, यानी एक वचन संज्ञा शब्द होता है, किसी का नाम हो सकता है, जब हम संज्ञा की बात करते हैं तो नेमिंग वर्ड्स आते हैं, ठीक है। तो जब कोई नेमिंग वर्ड्स होता है और वो सिंगुलर नंबर का होता है, तब आपको वहाँ पर verb के साथ, यानी verb की बेस फॉर्म के साथ एस या फिर ies या फिर ies लगाना होता है। अब फिर से एक सवाल उठेगा कि इतना तो हमने समझ लिया कि सब्जेक्ट नाउन वर्ड है, सिंगुलर नंबर का है, तब हमें verb के साथ ऐड ऑन करना है एस, ies या ies के साथ, यानी इन्हें हमें ऐड करना है। लेकिन ये लगेंगे कब, इन्हें कब कब लगाएंगे, यानी कौन सी verb में एस लगेगा, किस में ies लगेगा, कहाँ पर ies लगेगा, ये एक सवाल है। तो डोंट वरी, इस सवाल का भी आपको उत्तर मिलेगा इसके बाद, ठीक है। अब बात आती है सब्जेक्ट में प्रोनाउन वर्ड की। यदि किसी सेंटेंस में present indefinite tense होगा, अफर्मेटिव सेंटेंस होगा, और वहां पर अगर सब्जेक्ट में कोई प्रोनाउन वर्ड आया है और वह सिंगुलर नंबर का है, जैसे ही, she, it, तो ही, she, it इनके आने पर आपको verb के साथ एस, ies या फिर ies लगाना है। यहाँ पर मैं एक बार फिर से रिपीट कर दूं कि यदि आपके present indefinite tense के अफर्मेटिव सेंटेंस में सब्जेक्ट प्रोनाउन वर्ड्स में आए हुए हैं और वह सिंगुलर नंबर में है, मेरा कहने का मतलब है कि यदि ही आया हुआ है, शी आया हुआ है, इट आया हुआ है, तो इनके साथ आपको सेंटेंस में आई हुई verb में एस या ies या फिर ies जोड़ना होगा।
और यदि ही she it इनके अलावा दूसरे प्रोनाउन वर्ड्स आए हुए हैं जिन्हें हम प्लूरल नंबर के प्रोनाउन वर्ड्स की कैटेगरी में रखते हैं, जैसे आई, वी, यू, दे, तो इनके साथ आपको एस, ई एस या आई ई एस नहीं लगाना है main verb में, यानी नो यूज ऑफ एस और ई एस और I E S. I hope आप समझ गए होंगे। तो जी इस तरह से present indefinite tense के अफर्मेटिव सेंटेंस में हम कोई पर्टिकुलर हेल्पिंग verb नहीं लगाते हैं, बल्कि main verb में ही नियम के अकॉर्डिंग एस, ई एस और ies लगाकर उन्हें ही as a helping verb use करते हैं। तो वो सेंटेंस आपका अफर्मेटिव कहलाता है। तो इस तरह से आप अफर्मेटिव सेंटेंस की पहचान कर सकते हैं present indefinite tense में। बहुत ही आसान है ये। अब मैं आपको अगले क्वेश्चन की तरफ ले चलती हूँ, लेकिन यहाँ पर मैं एक बात मेंशन करना चाहूँगी, वो ये कि present indefinite tense के केवल अफर्मेटिव सेंटेंसेस में ही हम verb की बेस फॉर्म में एस और ई एस या फिर ies लगाकर उन्हें as a helping verb use करते हैं। लेकिन present indefinite tense की भी एक हेल्पिंग verb होती है जो कि केवल नेगेटिव, इंट्रोगेटिव और इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंसेस में ही यूज़ की जाती है, और वो है डू और डज। चलिए अब देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि है which form of verb is used as main verb. इसका आंसर है in negative and interrogative sentences, यानी कि अफर्मेटिव सेंटेंसेस को छोड़ के नेगेटिव, इंट्रोगेटिव और इंट्रोगेटिव नेगेटिव इन सेंटेंसेस में हम पहले हेल्पिंग verb का यूज करते हैं। जी हाँ, helping verb negative interrogative इन सेंटेंसेस के लिए यहाँ पर डिसाइड की गई है present indefinite tense में, और वो है डू और डज। याद रहे, डू और डज को हम अफर्मेटिव सेंटेंसेस में यूज नहीं करते हैं। तो यहाँ पर एक पर्टिकुलर हेल्पिंग verb है डू और डज, जिसके साथ हम verb की फर्स्ट फॉर्म का यूज करते हैं। अब फिर से मैं यहाँ पर आपको एक बात रिमाइंड कराना चाहूँगी कि जब सेंटेंसेस नेगेटिव इंट्रोगेटिव या फिर इंट्रोगेटिव नेगेटिव होते हैं तो वहाँ पर आपको डू या डज हेल्पिंग verb लगानी होती है और इसके साथ आप verb की बेस फॉर्म या फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करते हैं। लेकिन जब फर्स्ट फॉर्म का यूज़ करते हैं तो यहाँ पर आपको एस, ई एस या ies के कॉन्सेप्ट को भूलना होगा। यहाँ पर आप S, E S, I E S नहीं लगाएंगे, केवल डू और डज लगाने के बाद verb की बेस फॉर्म लगा दी जाएगी, जिसे आप फर्स्ट फॉर्म भी कहते हैं। आशा करती हूँ दोस्तों यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि टेंसेस के अकॉर्डिंग, यानी कि अफर्मेटिव, नेगेटिव, इंट्रोगेटिव, इनके अकॉर्डिंग हेल्पिंग verb कौन सी होती है, कब लगाई जाती है, main verb में verb की फॉर्म्स कौन सी लगती है और सेंटेंसेस की पहचान हम कैसे करते हैं, ये सारा कुछ आपको क्लियर हो गया होगा।
अब जो लास्ट कंफ्यूजन है जो हर किसी स्टूडेंट के दिमाग में बनी रहती है वो है एस और ई एस और ies कहाँ पर यूज़ करें। बड़ी भारी समस्या है, तो इसको समस्या मत समझें आप, इसको प्रॉब्लम बिल्कुल ना समझें। मैं यहाँ पर आपको one by one step by step बताती हूँ कि एस, ई एस और ies आप किन किन वर्ब्स में ऐड ऑन करेंगे, ठीक है। सबसे पहले बात कर लेते हैं ई एस की, जो कि verb में लगाया जाता है। जैसे हमने गो के साथ ies लगा दिया तो गोज हो गया, डू के साथ ies लगा दिया तो डज हो गया। तो ये कब होता है, ध्यान से सुनिए और समझिए। जब किसी verb के अंत में C H, S S, O, X, S H या फिर Z, ये जो लेटर्स हैं अगर आते हैं तो वहाँ पर आपको क्या करना है, वहाँ पर आपको सिंपली उस verb में लास्ट में इन लेटर्स के आगे ई एस बढ़ा देना है। कैसे, एग्जाम्पल में देखेंगे। जैसे कि मान लीजिए मैच वर्ड है, मैच मीन्स होता है मिलाना, ये एक क्रिया शब्द है, एक verb है। तो जब मैच वर्ड आएगा तो इसमें आपको देखना है कि लास्ट में सी एच आया हुआ है। तो जब सी एच आया हुआ है दैट मीन्स सेंटेंस में अगर आप इसे यूज़ कर रहे हैं, ठीक, और आपका जो सब्जेक्ट है चाहे वो नाउन वर्ड हो या प्रोनाउन वर्ड हो, अगर सिंगुलर नंबर का है तब तो आपको इस मैच वर्ड में ई एस जोड़ना ही जोड़ना है। तो आप वहां पर सी एच के आगे सिंपली ई एस बढ़ा देंगे। आ गया समझ में? इसी तरह से कुछ और वर्ड्स भी हैं जैसे guess, G U E double S, guess. Guess means होता है अनुमान लगाना, ये भी एक क्रिया शब्द है। तो डबल एस लास्ट में आया हुआ है तो इसमें भी हम ई एस बढ़ा देंगे, वर्ड आपका बन जाएगा गेसेस, ठीक। नेक्स्ट है गो, गो में लास्ट में ओ आया हुआ है तो इसका हो जाएगा गोज, यानी ओ के आगे ई एस बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट है मिक्स, मिक्स मीन्स आप सभी को पता है, मिक्स मीन्स होता है मिलाना, ये भी एक क्रिया शब्द है, लास्ट में एक्स आया हुआ है तो जी इसमें भी हम ई एस बढ़ा देंगे तो आपका जो क्रिया शब्द है वो बन जाएगा मिक्सेस, ठीक। नेक्स्ट है क्रश, क्रश मीन्स होता है कुचलना, इस क्रिया शब्द के एंड में भी एस एच आया हुआ है तो इसका मतलब है कि इसमें भी हमें एस बढ़ाना है, तो आपका ये verb वर्ड हो जाएगा क्रशेस। नेक्स्ट है buzz, B U double Z, और इस वर्ड के एंड में जेड आया हुआ है, इसका मतलब ये है कि अब हमें जेड के आगे ई एस बढ़ाना है, तो बज इस verb वर्ड का आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट फॉर्म हो जाएगी बजेस, ठीक है। हमने यहाँ पर ई एस बढ़ा दिया है। आपको ध्यान रखना है कि ई एस उस वक्त ही लगेगा जब किसी भी सेंटेंस में जो कि present indefinite tense का अफर्मेटिव सेंटेंस है, तो वहाँ पर सब्जेक्ट में नाउन या प्रोनाउन सिंगुलर नंबर के आए हुए हैं।
तब आपको उन क्रिया शब्दों के आगे ई एस बढ़ाना है जिनके एंड में ये पर्टिकुलर लेटर्स आए हुए हैं। तो बड़े ही ध्यान से सारी चीज़ों को आपको समझना है और याद रखना है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ और देखते हैं आई ई एस किस कंडीशन में लगाया जाता है। अब यहाँ पर आपको ध्यान से समझना है, व्हेन कॉन्सोनेंट बिफोर वाई, मतलब जब किसी verb वर्ड के एंड में वाई आता है और वाई से पहले कॉन्सोनेंट आया हुआ होता है। आई होप कॉन्सोनेंट आप समझते होंगे, vowel A E I O U इनको छोड़ करके जितने भी अल्फ़ाबेट होते हैं वे सभी आपके कॉन्सोनेंट कहलाते हैं, ठीक है। तो वाई से पहले अगर किसी क्रिया शब्द में कॉन्सोनेंट आया हुआ है, व्यंजन आया हुआ है, तो वहाँ पर आप क्या करेंगे, वहाँ पर आप वाई को तो हटा ही देंगे, उसकी जगह लगाएंगे आई और उसके आगे बढ़ा देंगे ई एस, यानी कि बेसिकली आई ई एस ही आपको उसके आगे लिखना है वाई को हटा करके। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपका वर्ड है, यानी कि क्रिया शब्द है स्टडी, जिसका मतलब होता है अध्ययन करना। तो स्टडी में देखिए वाई से पहले डी कॉन्सोनेंट आया हुआ है, इसीलिए इसमें हम क्या करेंगे, वाई को हटा करके आई ई एस बढ़ा देंगे, तो आपका वर्ड हो जाएगा स्टडीज। इसी तरह से होता है कैरी, कैरी मीन्स होता है ले जाना, इसमें भी वाई लास्ट में आया हुआ है और वाई से पहले आर एक कॉन्सोनेंट है, तो ये हो जाएगा आपका कैरीज। इसी तरह से एक verb होती है ट्राई, जिसका मतलब होता है कोशिश करना, तो इसमें भी आपका वाई आया हुआ है, उससे पहले आर कॉन्सोनेंट, तो ये हो जाएगा ट्राइज। नेक्स्ट है आपका क्राई, सेम मिलते जुलते वर्ड्स हैं, वाई से पहले आर कॉन्सोनेंट है, तो यहाँ पर हो जाएगा क्राइज, और क्राई का मतलब होता है चिल्लाना या रोना। नेक्स्ट वर्ड है आपका फ्लाई, ठीक है, फ्लाई मीन्स उड़ना, तो इसमें भी वाई से पहले एल कॉन्सोनेंट आया हुआ है, तो इसका हो जाएगा आपका फ्लाइज। माय डियर फ्रेंड्स, अगर आप ई एस यूज़ कर रहे हैं या आई ई एस यूज़ कर रहे हैं तो हमेशा आपको ये ध्यान रखना है कि जब सेंटेंस में सब्जेक्ट आपका सिंगुलर नंबर का होगा, चाहे वह नाउन वर्ड हो या फिर कोई प्रोनाउन वर्ड हो, तभी आपको उस सेंटेंस में आई हुई verb के आगे ई एस, आई ई एस या फिर एस, इन नियमों को फॉलो करना है, ठीक है। और नियम क्या है वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ। ई एस का मैंने आपको बता दिया है, ये यहाँ पर हो गया आई ई एस से रिलेटेड रूल्स के किस कंडीशन में आप पर्टिकुलर जो verb वर्ड है उसमें आई ई एस ऐड करेंगे। अब हम देख लेते हैं कि एस कहाँ पर लगाया जाता है। तो जी अब आपको ध्यान से समझना है, एस ये जो लेटर हम लगाते हैं किसी भी क्रिया शब्द में, ये तब लगाया जाता है When vowels before Y, यानी कि जब वाई लेटर से पहले कोई वाउल आया हुआ होता है, वाउल मतलब स्वर, इसे वॉवल प्रोनाउंस नहीं करते हैं, इसे वाउल प्रोनाउंस किया जाता है। ऑलराइट, चलिए फॉर एग्जाम्पल कुछ ऐसे वर्ड्स पहले हम देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक वर्ड लिखा है प्ले। प्ले मीन्स होता है खेलना। अब यहाँ पर आप क्या देख पा रहे हैं कि इस पर्टिकुलर वर्ड में भी एंड में वाई आया हुआ है, तो अब वाई देखकर तुरंत हम ies नहीं लगा देंगे, हमें पहले देखना पड़ेगा कि वाई से पहले कॉन्सोनेंट है या फिर वाउल है। अगर कॉन्सोनेंट है तब तो आप ies बढ़ाएंगे वाई हटा करके, लेकिन अगर यहाँ पर कॉन्सोनेंट ना हो करके, ध्यान दीजिएगा मेरे वर्ड्स को मैं क्या कह रही हूँ, अगर वाई से पहले कॉन्सोनेंट नहीं है, कोई वाउल आया हुआ है, यानी कि ए ई आई ओ यू, इनमें से कोई एक, तब आपको वहां पर वाई नहीं हटाना है, बल्कि वाई के बाद सिंपली s लगा देना है। तो प्ले का हो जाएगा प्लेज। नेक्स्ट वर्ड है डिस्ट्रॉय, इसमें वाई से पहले ओ आया हुआ है तो डिस्ट्रॉय का हो जाएगा डिस्ट्रॉयज, यानी कि वाई के बाद s ऐड कर देंगे, और डिस्ट्रॉय का मतलब होता है नष्ट करना। नेक्स्ट वर्ड है एंजॉय, इसमें भी देखिए लास्ट में वाई से पहले ओ एक वाउल आया हुआ है, इसलिए इसका हो जाएगा आपका एंजॉयज, यानी वाई के बाद एस बढ़ा देंगे। लास्ट वर्ड है से। से मीन्स होता है कहना, ये भी एक क्रिया शब्द है, इसमें भी वाई से पहले ए एक वाउल आया हुआ है तो इसका भी हो जाएगा सेज। आई होप यहाँ तक आप समझ गए होंगे कि एस कहाँ पर लगाया जाता है और ies कहाँ पर हम ऐड ऑन करते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कुछ ऐसे जनरल verb वर्ड्स की जिनके एंड में कोई वाई नहीं आता है। तो यहाँ पर कॉन्सोनेंट और वाउल का किसी तरह का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। जो मैं वर्ड्स यहाँ पे आपको बताने वाली हूँ, यानी कि जिन क्रिया शब्दों के बारे में मैं बात करने वाली हूँ, उनके एंड में कोई भी वाई नहीं आता है और ना ही C H, S H, X इस तरीके के कोई लेटर्स आते हैं। ये कुछ और लेटर्स हैं जो एंड में आते हैं, बट उनके बाद भी हम एस लगाते हैं। जैसे मान लीजिए वर्ड है टेक, टेक मीन्स होता है लेना, तो टेक में लास्ट में ई आया हुआ है, जनरल लेटर है, एक वाउल है, टेक का टेक्स हो जाएगा क्योंकि इसमें तो हम ई एस नहीं बढ़ा सकते हैं, ई पहले से ही लगा हुआ है। इसी तरह से नो, नो मीन्स होता है जानना, तो नो का अगर हम बनाते हैं present indefinite tense की verb तो ये हो जाएगा नोज, ठीक है, इसमें सिंपली एस बढ़ा देंगे। इसी तरह से कम, कम में लास्ट में भी देखिए जनरल लेटर आया हुआ है ई, यहाँ पर वाई नहीं है तो कम का हो जाता है कम्स। नेक्स्ट वर्ड है लाफ, लाफ मीन्स होता है हंसना, ठीक है। लास्ट में एच आया हुआ है, ये किसी भी रूल से मैच नहीं करता है, तो सिंपली लाफ के आगे हम बढ़ा देंगे एस, तो ये यहाँ पर हो गया लाफ्स। एक बात आपको और ध्यान रखनी है कि जब भी आप क्रिया शब्दों में उनके एंड में नियम के अनुसार एस, ई एस या आई ई एस बढ़ा रहे हैं तो उनके प्रोनाउंसिएशन में भी काफ़ी चेंजेस आएंगे, तो उन पर आपको ध्यान रखना है जब भी आप उन्हें प्रोनाउंस करें। दोस्तों यहाँ पर मैंने स्टार्टिंग की जो examples की स्लाइड थी, यानी कि sentences की जो स्लाइड थी, वो एक बार फिर से मैंने यहाँ पर दी हुई है। आप देख सकते हैं ये sentences लिखे हुए हैं, इनको आप स्टडी कीजिए और देखिए किन किन कंडीशंस में क्रिया शब्दों के आगे एस और ई एस लगाया गया है। I hope my dear friends आप सभी को ये वीडियो ज़रूर समझ में आया होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। यहीं पर इस वीडियो को मैं वाइंड अप करती हूँ। मिलती हूँ आपसे एक और न्यू टॉपिक के साथ एक न्यू वीडियो में। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.